चूरू जिले के तारानगर से निकटवर्ती ग्राम चंगोई से ओजरिया जाने वाले रास्ते परिस्तित खेट में पीती रात अपने खेट की रखवाली कर रहे 25 वर्ष यूवक भवाने सिंग पुत्र प्यर्यम सिंग की किसी अग्यात ने हत्या कर दी बताया जा रहा है कि रात्री के करीब 12 वजे उप्ती वक्ती वक्ती हत्या हुई है जिसमें उसका गला दबा कर और चेहरे पर किसी भारे चीज से वार कर हत्या को नजाम दिया गया है हत्या बहुत दर्दनाक रूप से की गई है मृतक का चेहरा पूरी तरस से लहू लुहान था हनादिगारी रादिशाम धालोड ने मौके पर पहुंच कर जाइजा लिया मौके पर डियाए एसपी रामपरताब विश्णुई टॉग स्कॉर्ड और एसेफल टीम के साथ पहुंचे और शाक्ष दिटाए पुलिस ने मृतक की शव को तारना कर स्थित राच किये जिकिसा अले की मौर्चरी में रखवाया है साथ वजे इसे जरीय पॉन के तरना मिली कि प्रेम सिंग राजवी का लड़का जो अपने खेत में बड़ी करा था बवानी सिंग जिसकी डेट बोड़ी खेत में चारपई पर पड़ी है किसी अग्यात जगते ने रात को उसका मटर कल जे इस पर मनाय सहीव है स्टाप के मोखे पर पांचा और उसका लिकारियों को इसके बारे में सुचना दीजी तो रफ्रेम सिंग राजवी का लड़का बवानी सिंग चारपई पर उसकी खेत में बवाय के पास बोड़ी पड़ी थी जिस पर उसके कारियों को अगुछ किराया जाकर अपेसल और रोब स्कॉट को मोखे पर पर पुलाया गया है मर्तक की बोड़ी अभी पोर्ची रूम में रभाई गी है इसका अभी पोस्टमार्टिव कारवे करान दीजी है प्रेजिदों ने कोई रिपोर्ट नहीं दिया जैसे रिपोर्ट होगी अग्रेम कारवी कि देए